अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Soch Nagar. आज संडे का दिन है और आज मी टाइम होता है, लेकिन आज मैं ज़रा देर से आप लोगों से बातचीत कर रही हूँ। आज सारा दिन मेरा अपने पर्सनल एक्टिविटीज़ में ज़्यादा गुजरा है। काफ़ी सारे पर्सनल काम जो मैं करना चाह रही थी काफ़ी दिन से, जैसे कि सैलून विज़िट और आ, मेरी मैनी पेडी की अपॉइंटमेंट थी और आ, कुछ हेयर ट्रीटमेंट की अपॉइंटमेंट्स थी और मैं काफ़ी टाइम से ख़ुद को इतना टाइम नहीं दे रही थी, तो सोचा कि आज ज़रा बाकायदगी से जाऊँ। <laughs> तो आज मेरा टाइम ज़्यादा सैलून में गुज़रा और उसके बाद फिर अपना पर्सनल काम जैसे पढ़ना वढ़ना और अपने मामलात में गुज़रा। आज तो बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो मेरे नज़र से गुज़रे और मुझे लगा कि मुझे इन पे बात करनी चाहिए। पहले तो बात करते हैं, एक तो फ़रवरी का महीना है, बहुत ही खूबसूरत मौसम है, चाँद निकला हुआ है इस वक्त और हल्के हल्के से बादल भी हैं और सर्दी बिल्कुल नहीं है। मुझे सर्दी बिल्कुल पसंद नहीं है, सर्दी नहीं है, अच्छा खुला मौसम है और मुझे मौसम बहुत पसंद है। मेरा बर्थडे का मंथ है और बहुत ही बरकतों वाला महीना है। जी हाँ, मेरी बर्थडे करीब है and of course I am very much excited about my birthday. तो एनीवेज़ इसके बारे में हम बाद में फिर बात करेंगे। आ, आज जो टॉपिक मेरी नज़र से सबसे पहले गुज़रा, आ, हमारे माजी के प्रेसिडेंट और general general Pervez Musharraf he died और काफ़ी अफसोस हुआ मुझे उनकी डेथ पे। आ, मैंने आ, मीडिया पे देखा, इधर उधर काफ़ी सारे लोगों को देखा, बहुत ही अजीबो गरीब तरीके से आ, मतलब इस चीज़ को लिया जा रहा है। मुझे समझ नहीं आई कि कहना क्या चाह रहे हैं, करना क्या चाह रहे हैं। आ, हाँ ठीक है, जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने कॉन्स्टिट्यूट को ब्रेक किया, कुछ गलतियाँ भी की और कुछ बहुत अच्छे काम भी किए। परवेज़ मुशर्रफ साहब जो है वो बहुत ही ब्रेव और बहुत ही आ, मतलब इंस्पायरिंग किस्म की पर्सनालिटी थे और ताकत का इस्तेमाल करना जानते थे और टू समहाउ वो जिस फील्ड से ताल्लुक़ रखते थे, मतलब जिस डिपार्टमेंट से थे, आर्मी से, उनमें ये क्वालिटीज़ होना ज़रूरी है। ताकत का इस्तेमाल किया कारगिल के आप मामले को कुछ लोग उनसे मुतल्लिक नेगेटिवली लेते हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में ये उनके क्रेडिट में जाता है। तो आ, मुझे अच्छा नहीं लगा, हालांकि मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, गौहर भट्ट साहब, उन्होंने आज का अपना जो व्लॉग किया उसमें वो जो बातें वगैरह कर रहे थे उनसे मुतालिक। अब वो इस दुनिया से जा चुकी हैं, फिर भी आप सिर्फ़ इस वजह से कि उन्होंने कॉन्स्टिट्यूट ब्रेक किया है तो उनकी जान नहीं छोड़ रहे, तो ये भी गलत है। उनकी जो pakistan के लिए ख़िदमात हैं उनको भी मद्देनज़र रखना चाहिए। और इसके अलावा हाँ, बहुत सारे लोगों का ये ख़याल है, वो उनको आ, समझते हैं कि बेनज़ीर के शहादत में या उसमें इनका हाथ है, लेकिन मेरी पर्सनल राय ये है कि ऐसा मुझे तो ऐसा कुछ फ़ील नहीं हुआ, मुझे नहीं लगता कि ऐसा है। और बाकी ऐसे कॉन्स्टिट्यूट को आप क्या करेंगे जब कॉन्स्टिट्यूट ब्रेक नहीं किया गया तब क्या हो रहा है? अब जब ये इमरान खान की गवर्नमेंट थी तो इस वक्त तो इस वक्त कॉन्स्टिट्यूट को ब्रेक नहीं किया गया, लेकिन चल तो तब भी सब कुछ ऐसे ही रहा था। हाँ, कुछ लोग प्रोमिनेंटली सामने आके कुछ कर जाते हैं, कुछ पीछे रह के करते हैं। और वैसे भी ये पॉलिटिशियंस जो कर रहे हैं, और अगर आप टोटलिटी में देखें तो मेरा ख़्याल है कि गवर्नमेंट बेटर जो चले चली है वो मुशर्रफ ने काफ़ी बेटर काम किए थे। काफ़ी कुछ ऐसा था जो हमें आम लोगों को, अब हमें तो खैर फ़र्क नहीं पड़ता कि किसकी गवर्नमेंट आती है किसकी नहीं आती, लेकिन आम लोगों को जो है वो रिलीफ ज़रूर मिला था, मतलब बेहतर लाइफ थी, आपकी निस्बत बहुत बेटर थी। लेकिन एनीवेज हम पॉलिटिक्स को डिस्कस नहीं कर रहे, यहाँ पे हम एक चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं कि आपके अपने आर्मी का बंदा है और उनकी डेथ हो गई है, और आप इस वक्त अगर अपने ही लोगों के बारे में बुरी बुरी बातें करेंगे, बुरे बुरे व्लॉग्स बनाएंगे और बुरे बुरे कमेंट्स पास करेंगे, तो आपका इंटरनेशनली क्या मैसेज आप डिलीवर करना चाह रहे हैं, मुझे सिर्फ ये बताइए। और मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। तो मुझे लगता है आफ्टर ऑल उनकी बहुत सारी ख़िदमात हैं pakistan के लिए। उन्होंने एक किताब लिखी है, आप उसको पढ़िए, आपको उनको जानने में बहुत मदद मिलेगी। और परवेज़ मुशर्रफ, इसमें कोई शक की बात नहीं है, वो एक ही टाइम में बहुत ही डार्लिंग किस्म की सोल थे, बहुत ही डाउन टू अर्थ थे, और एक ही तरफ साथ ही में पावर और you know a typical warrior. तो आप उनकी पर्सनैलिटी में तज़ाद था, लेकिन इसके बावजूद वो बहुत ही आ, मतलब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी तो थे ही, लेकिन बहुत बहादुर और बोल्ड। और मुझे लगता है कि उनके बारे में इस वक्त जबकि उनकी, और ये कहना कि बहुत बुरे हाल में मरे हैं, किसी की मरने पे या किसी के साथ अगर कुछ बुरा हो, भले वो कैसा भी क्यों ना हो, हमारा मज़हब, हमारे एथिक्स हमें इसकी इजाज़त नहीं देते कि हम इस तरह से उनके बारे में बात करें। चलिए जी, एक सैड सा टॉपिक है, हम इसको यहीं पे छोड़ते हैं। इसमें मैं बहुत तफसील से बात करूँगी और बहुत ही प्रिपरेशन से बात करूँगी। अभी मैं इतनी वेल प्रिपेयर्ड नहीं हूँ, इतने आ, आ, क्या कह सकते हैं कॉम्प्लिकेटेड से इशू को डिस्कस करने में। दूसरा, मीडिया पे शाहीन अफरीदी और इंशा की शादी का ऐसा धमाल पड़ा हुआ है कि पता नहीं कोई क़यामत आ गई है। मुझे समझ नहीं आती कि इतना शो ऑफ करने की ज़रूरत क्या है। दूसरा ये इंशा या जो भी उनका नाम है, अक्सर मीडिया पे भी आती रहती हैं। एवरीबॉडी नोज़ शाहीन शाह के साथ उनकी शादी से पहले के मामला भी, और वो मंगनी हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, मैच देखने जा रही हैं, ये कर रही हैं, वो कर रही हैं, चलता रहता था। अब दो चार फ़ोटोज़ जो हैं आपकी अगर मीडिया पे आ गई हैं तो आप लोगों की वजह से आई हैं। आप लोगों ने ख़ुद मत उतरवाए इस किस्म की पिक्चर्स। और अगर आप इतना पर्दा करते हैं, इतना सब कुछ करते हैं, तो आप इतने सेलिब्रिटीज़ को और इतने लोगों को मत बुलाएं अपनी शादी पे। अपनी शादी को बहुत ही प्राइवेट इवेंट के तौर पे रखें। तो ये सारे पब्लिसिटी स्टंट हैं, हालांकि आपको पब्लिसिटी की ज़रूरत नहीं है, आप लोग काफ़ी फेमस हैं, लेकिन इसके बावजूद जो एक कीड़ा छुपा हुआ है ना आपके अंदर कहीं ना कहीं, वो ख़ुद को दूसरों पे सुपीरियर शो करने का, मुझे वही इसमें फ़ील हुआ है। और फ्रैंकली स्पीकिंग बहुत ही चीप मुझे ये लग रहा था। वो शाहीन अफरीदी को बड़ा गुस्सा आ रहा है और इसको बड़ा गुस्सा आ रहा है, फ़ोटोज़ हमारी लीक होंगी। मत उतरवाओ इस तरह की पिक्चर्स, मत करो शादियों के इस किस्म के फंक्शंस। इतना शो ऑफ करने की क्या ज़रूरत है? Really it doesn't impress me at least कि आप इस तरह की चीप किस्म की जो हरकतें हैं वो कर रहे हैं। खैर, इन फजूल बातों को भी यहीं पे छोड़ते हैं और आप मुझे कमेंट सेशन में भी बताएं और ईमेल करके भी बताएं कि आपका वीकेंड कैसा गुज़रा और संडे को आपने क्या किया। मैंने तो जो किया थोड़ा बहुत डिटेल आपको बताई है और मज़ीद भी डिटेल्स बताऊंगी आपको। और आ, आज और मैंने क्या इंटरेस्टिंग किया, एक तो मैं सैलून गई थी और मैंने कुछ you know denting painting, you know manicure pedicure और हेयर मसाज, ये वो ज़रा थोड़ा रिलैक्स हुई हूँ। तो इसके अलावा और मैंने क्या किया, क्योंकि मेरी बर्थडे आ रही है तो मैं उसकी प्रिपरेशन में थोड़ी सी बिज़ी हूँ। Twelfth Feb is quite near और अब कि मैं अपनी बर्थडे पे कुछ अलग करना चाह रही हूँ। मैं चाह रही हूँ कि अब के मैं अपनी बर्थडे पे ज़्यादा से ज़्यादा खैर खैरात पे और दूसरों की मदद करने में मैं जो है वो।
गौर करूँगी और मैं इसी पे इसी सिलसिले में मैं प्लान आउट कर रही थी और मैंने सारा इसी चीज़ पे फोकस किया है। ऑफ कोर्स इंजॉय तो फिर बर्थडे पे होता ही है। मैं सब कुछ भूल सकती हूँ, अपनी बर्थडे नहीं भूल सकती। <laughs> और मैं अपनी बर्थडे के लिए इंडीड बहुत एक्साइटेड होती हूँ और मैं अपने बर्थडे का दिन बहुत अच्छे से मनाती हूँ। ख़ुद से प्यार करना, self love is very much important. तो हम सबको अपना बहुत ख्याल रखना चाहिए। जिस दिन हम पैदा होते हैं वो सबसे ज़्यादा अहम होता है, क्योंकि उस दिन हमें ज़िंदगी मिलती है और हमें मौका मिलता है इस खूबसूरत ज़िंदगी को एंजॉय करने का। तो सबसे बड़ा दिन तो हमारी बर्थडे का ही फिर बनता है। तो अपनी बर्थडे पे थोड़ा सा तो स्पेशल कुछ होना चाहिए ना। और इसके अलावा मैंने आपकी बहुत सारी ईमेल्स पढ़ी हैं एंड I am sorry मैं इतना टाइम नहीं निकाल पा रही। मुझे बहुत सारी चीज़ें करनी है, बहुत सारी <laughs> ऑडियो नोट्स अपलोड करने हैं, आप लोगों के बहुत सारे किस्से कहानियाँ सुनाने हैं। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी ज़्यादा से ज़्यादा आपको टाइम दूँ। लव you all. अपना बहुत ख्याल बहुत ख्याल रखिएगा और इंशाल्लाह जल्दी फिर से मिलेंगे।